बजन सहीता अध्याय सत्ताइस चड़ाई की थी तब वे ही ठोकर खाकर गिर पड़े चाहे सेना भी मेरे विरुद्ध छावनी डाले तो भी मैं न डरूंगा चाहे मेरे विरुद्ध लढ़ाई ठंजाए उस तशा में भी मैं हियाव बांधे निश्चित रहूंगा एक वर मैंने यहवा से मांगा है उसी की यतन में लगा रहूंगा कि मैं जीवन भर यहोवा के भवन में रहने पाऊं जिससे यहोवा की मनोहरता पर तुरुष्ट लगाए रहूं और उसके मंदिर में ध्यान किया करो क्योंकि वह तो मुझे विपत्ति के दिन में अपने मंदप में छिपा रखेगा अपने में जैजेकार के साथ बलिदान चड़ाऊंगा और उसका भजन गाऊंगा है यहोवा मेरा शब्द सुन मैं पुकारता हूं तु मुझ पर अनुग्रह कर और मुझे उत्तर दे तुने कहा है कि मेरे दर्शन के खोजी हो इसलिए मेरा मन तुछ से कहता है कि है यहोवा तेरे दर्शन का मैं खोजी रहूंगा अपना मुख मुझ से न छिपा अपने दास को कोद करके न खटा तु मेरा सहायक बना है है मेरे उधार करने वाले परमिश्वर मुझे त्याग न दे और मुझे छोड़ न दे मेरे माता पिता ने तो मुझे छोड़ दिया है परंतु अपने मार्ग में मेरी अगुवाई कर और मेरे द्रोहियों की कारण मुझको चवरस रास्ते पर ले चल मुझको मेरे सताने वालों की चापर न छोड क्योंकि जूटे साक्षी जो उपदरों करने की धुन में है मेरे विरुद्ध उठे है यदि मुझे विश्वास न होता कि जीवतों की पृत्वी पर यहोवा की भलाई को देखूंगा तो मैं मुर्चित हो जाता यहोवा की बाट जोता रह ही याव बांध और तेरा रधै दुड़ रहे हाँ यहोवा ही की बाट जोता रह